हेलो, हाँ जी बच्चों। Accounting for partnership firms fundamental. Twelfth में ये बुक क्यों बनाई गई पहले उसे समझते हैं। हमने सेल्स की एंट्री सीख रखी है। सेल की एंट्री क्या होगी? अगर मैंने ए ए ने बी को गुड्स सोल्ड करा, ए ने बी को गुड्स सोल्ड करा, let suppose rupees ten thousand, entry क्या बनेगी? बी डेबिट, ए की बुक्स में B's account debit to sales account, being goods sold to B ten thousand ten thousand. Firm क्या एंट्री बनाएगी? फर्म भी यही एंट्री बनाएगी, सेम एंट्री। भाई कॉन्सेप्ट तो एक ही रहेंगे। फिर सर ये फर्म क्यों डाली गई ट्वेल्थ में? कुछ घटनाएँ ऐसी होती हैं पार्टनरशिप फर्म में जो कहीं और नहीं घटित होती, जैसे कि admission of a partner, retirement of a partner, death of a partner, dissolution of partnership firm. तो इस वजह से ये ट्वेल्थ में एक सिलेबस में पार्ट बना पार्टनरशिप का भी, पार्टनरशिप आनी चाहिए बच्चों को थोड़ा बहुत कि पार्टनरशिप में काम कैसे किया जाता है। जनरल एंट्री सेम रहेंगी, जो इलेवंथ में पढ़ी है वो ही सेम रहेंगी जनरल एंट्री, लेकिन फर्क कहां पर आया कि कुछ घटनाएं ऐसी घटित होती हैं पार्टनरशिप फर्म में जो कहीं और घटित नहीं होती। जैसे मैंने बताया आपको, ये चैप्टर बने हुए हैं, ये रे, ये तो एनपीओ है। सेकंड से देखें, partnership firm fundamental, goodwill, goodwill की कैलकुलेशन होती पार्टनरशिप फर्म में है। Change in profit sharing ratio among the existing partners, एक चैप्टर बनाया, चैप्टर नंबर फोर। क्यों बनाया? क्योंकि चेंज, प्रॉफिट शेयरिंग रेशो ही चेंज इस पार्टनरशिप फर्म में होता है और किसी एंटरप्राइज में होता ही नहीं। Admission of a partner, retirement of a partner, death of a partner, dissolution of a partnership firm. तो सबसे पहले मैंने ये बताने का प्रयास करा कि पार्टनरशिप फर्म सिलेबस में क्यों डाला गया। एंट्री बिल्कुल सेम रहेंगी, परचेज की, सेल्स की, और तुम्हारी सैलरी पेड करने की, रेंट पेड करने की, और भी एंट्रियां जो हमने इलेवेंथ में पढ़ी है, कॉन्सेप्ट वही रहेगा, लेकिन फर्क क्या मिला, कुछ घटनाएं ऐसी घटित होती हैं यहां पर पार्टनरशिप फर्म में जो कहीं और घटित नहीं होती। अब उस, इसे समझते हैं जरा हम चैप्टर नंबर टू को, फंडामेंटल्स। हाँ जी, तो पहले तो ये बताया है कि पार्टनरशिप फर्म क्या होती है, पार्टनरशिप क्या होती है। तो पार्टनरशिप सेक्शन नंबर फोर में डिफाइन कर रखा है कि दो या दो से अधिक पर्सन है तो वो पार्टनर बन सकते हैं। अगर दो या दो से अधिक पर्सन है और वो बिजनेस करने के इच्छुक हैं तो वो पार्टनर बन सकते हैं, और उनके बीच में जो रिलेशन कहलाएगा वो क्या कहलाएगा, पार्टनर्स का। ठीक है, ये बताया गया है। Essential feature of characteristic of partnership, features क्या क्या होने चाहिए, तो ये तो थ्योरेटिकल है, कोई दिक्कत नहीं sir. Rights of partner, partner के फर्म में राइट क्या होंगे, ये भी थ्योरेटिकल है। पार्टनरशिप डीड क्या होती है, जब हम, जब पार्टनर, दो पार्टनर आपस में ये चाहते हैं कि एक हम बिजनेस स्टार्ट करें और आपस में लड़ाइयां ना हो, तो इसके लिए वो क्या कर लेते हैं, पार्टनरशिप डीड बना लेते हैं लिखित में। लिखित में कॉन्ट्रैक्ट को ही क्या कह देते हैं, पार्टनरशिप डीड। उसके बाद कह रहा है provision affecting accounting treatment in the absence of partnership deed, ये समझ लेते हैं। <clears throat> टू पॉइंट फोर, हाँ जी, तो ये क्या कह रहा है, provision affecting accounting treatment in absence of partnership deed. In absence of partnership deed और where it is silent, that is it is not have a clause in respect of following matters, the provision of Indian Partnership Act 1932 applies. क्या कहता है ये, उसने कहा कि अगर पार्टनरशिप डीड या तो बनी नहीं है या फिर साइलेंट है इन मुद्दों पर, तो हमें किस प्रकार से काम करना है। वो कह रहा है sharing of profit and loss, मान लो दो पार्टनर हैं ए और बी, और वो पार्टनरशिप डीड साइलेंट है, तो कैसे प्रॉफिट शेयरिंग होगी उनकी, half half equally. Interest on capital, interest on capital is not paid, यानी अलाउड टू पार्टनर। ये क्या कह रहा है, अलाउड, यहां पर अलाउड वर्ड आया, जरा ये समझ लो जरा। हाँ जी, interest on capital, interest on capital पहले अलाउड होती है या चार्ज होती है, ये समझ लो जरा, अप्रोप्रिएशन है क्या है ये समझ में नहीं आया। हाँ जी, इंटरेस्ट ऑन कैपिटल, ए और बी दो पार्टनर हैं। पार्टनरशिप फर्म की विशेषता ये है कि दो या दो से अधिक पार्टनर होने चाहिए, तो मैंने दो पार्टनर ले लिए। अब मान लो ए ने एक लाख रुपए लगाए फर्म में, एक लाख ही बी ने लगाए, या इसे कर लो दो लाख रुपए। दो लाख बी ने लगाए। अब यहाँ पर है ये फर्म, ये क्या है? फर्म। ए गया और चुपचानी से जाकर यहाँ पर उसने पैसे रख दिए तिजोरी में, एक लाख रुपए। उसके बाद बी गया और बी ने भी कितने रुपए रख दिए? दो लाख रुपए कैपिटल के रूप में। एंट्री क्या बनी बेटा? एंट्री इलेवेंथ में पढ़ चुके हो आप, जरा फटाफट से बताओ एंट्री क्या बनी। एंट्री बनी कैश अकाउंट डेबिट, बिजनेस के पास क्या आया? Cash, cash account debit to capital account. Capital अब दो हैं, दोनों की बतानी पड़ेगी, तो ए और बी। ए की कितनी? एक लाख, बी की कितनी? दो लाख। एंट्री वही है बेटा जो पहले पढ़ी थी हमने इलेवेंथ में, तीन लाख तीन lakh. Being business started with cash, इसमें कोई दिक्कत? अब एक बात देखो, हम इन्हें एंट्री, बात ध्यान रखना, हम एंट्रियाँ जो बनाएँगे वो फर्म के हिसाब से बनाएँगे, फर्म के लिए। सर ये, ये तो हमने कुछ पढ़ा ही नहीं ऐसा। बेटा हमने इलेवेंथ क्लास में पढ़ा था एक concept, business entity concept, business entity concept. Business entity concept क्या कहता है? वो ये कहता है कि हम जो एंट्री बनाएँगे, बिजनेस और बिजनेसमैन दोनों अलग-अलग हैं, यानी ए और फर्म अलग-अलग हैं और एंट्रियाँ जो बनेंगी वो बिजनेस के लिए बनेंगी। यही कहता है बिजनेस एंटिटी कॉन्सेप्ट। यानी कि फर्म के पास ही तो पैसा आया, तो जिसके पास पैसा आया फर्म कह रहा है कि मेरे पास पैसा आया, कैश अकाउंट डेबिट, जो चीज आती है उसे डेबिट करते हैं, और जो जिसने लगाई उसको क्या कर दिया, क्रेडिट। अब फर्म का लाइबिलिटी है कि ए और बी को कितने पैसे देने हैं, एक लाख, और बी को देने हैं दो लाख रुपए, जिन्होंने ये जमा करके दिए हैं मुझे। फर्म कह रहा है बेटा ये वाली बात है। क्या कह रहा है कि एक लाख रुपए फर्म ने मैं ए ने दिए और बी ने कितने दिए, दो लाख, तो मुझे वापस करने, यानी क्रेडिट, ये क्रेडिटर है एक तरह से फर्म के, क्या है, लाइबिलिटी है, और लाइबिलिटी को क्या करते हैं हम, क्रेडिट टू में लिखते हैं। यहाँ तक कोई दिक्कत नहीं सर, आगे देखें। उसके बाद हम आ रहे हैं इंटरेस्ट ऑन कैपिटल पर। अभी तक तो ये इलेवेंथ की बातें करी पूरी, इलेवेंथ की क्लास की, बस फर्क क्या मिला, यहाँ पर दो या दो से अधिक पार्टनर होते हैं तो उसके कैपिटल के साथ ही हमने ये लिख दिया एक लाख और दो लाख। अब आगे देखो, interest on capital, interest on capital भी हम इलेवेंथ में पढ़ चुके हैं। कहाँ पर, जहाँ पर हम एडजस्टमेंट करते हैं कैपिटल की। हाँ जी, तो देखें जरा, दोबारा समझे यहाँ पर। अब ए कह रहा है और बी कह रहा है, दोनों कह रहे हैं भाई इंटरेस्ट ऑन कैपिटल अलाउ होना चाहिए। क्यों कह रहे हैं बेटा? अच्छा, और कौन कह रहा होगा ज्यादा दबाव से, पहले ये बताओ। ए की लगी हुई है एक लाख रुपए और बी की लगे हैं दो लाख रुपए, तो ए कह रहा होगा कि मुझे इंटरेस्ट ऑन कैपिटल मिलना चाहिए या बी कह रहा होगा मुझे इंटरेस्ट ऑन कैपिटल मिलना चाहिए? जिसकी कैपिटल ज्यादा लगी हुई है वही कह रहा होगा कि इंटरेस्ट ऑन कैपिटल मिलना चाहिए, अलाउ होना चाहिए। अभी तो देखते हैं वो अलाउ होगा या क्या डेबिट अलाउ होगा या चार्ज होगा, क्या होगा वो देखेंगे। पहले ये देखो कि एक लाख रुपए तो ए ने लगाए, बी ने लगाए दो लाख रुपए, और यहाँ पर है फर्म, फर्म में ये पैसे इन्होंने दे दिए तो एंट्री बन गई cash account debit to A और टू बी। अब हम ये कह रहे हैं कि कौन कह रहा होगा कि इंटरेस्ट ऑन कैपिटल अलाउ होना चाहिए? बी, जिसने ज्यादा लगा रखे हैं। क्यों? मान लो अगर दस परसेंट से इंटरेस्ट ऑन कैपिटल का रेट है टेन परसेंट पर एनम, तो ए को कितना मिलेगा? दस हजार रुपए, और बी को कितना मिलेगा? बीस हजार रुपए फर्म से। ये कॉन्सेप्ट क्या है पहले उसे समझो। वो कह रहा है, बिजनेस कह रहा है कि साहब अगर ये पैसा आप मुझे ना देते, एक लाख रुपए ए ना देता, बी दो लाख रुपए बी ना देता, तो मुझे किसी बाहर वाले से भी तो उठाने पड़ते ये पैसे, तीन लाख रुपए। तीन लाख रुपए मुझे बाहर से उठाने पड़ते और उस पर मैं ब्याज देता, इंटरेस्ट देता, तो आप ही इंटरेस्ट ले लो, बाहर वाले से मिलता मुझे बारह परसेंट का और आप ले लो दस परसेंट, क्या दिक्कत है? तो पार्टनर भी खुश हो गए, चलो ठीक है दस परसेंट हम इंटरेस्ट ऑन कैपिटल लेंगे। तो फर्म क्या कर रही है? अलाउ। फर्म क्या कर रही है? अलाउ क्या? इंटरेस्ट ऑन कैपिटल। अब अलाउ कर रही है तो एक बात बताओ, फर्म के लिए ये खर्चा है या प्रॉफिट है? सर ये फर्म के लिए खर्चा है, बिल्कुल ठीक है। फर्म के लिए क्या है? एंट्री तो मुझे फर्म के हिसाब से बनानी है ना, तो फर्म, फर्म के लिए क्या है? जब फर्म पैसा देगी, ब्याज देगी इस, इनको, तो ये खर्चा है फर्म के लिए। तो एंट्री क्या बननी चाहिए वो देखेंगे अभी। एंट्री क्या बननी चाहिए, हमने इलेवेंथ में भी पढ़ रखी है ये एंट्रियाँ, कोई दिक्कत नहीं। पहले एक बात ये देखो, दोबारा देखो, ए ने लगाए एक लाख रुपए, बी ने लगाए दो लाख रुपए, दस हजार रुपए ए को मिलने, मिलने चाहिए, बीस हजार रुपए बी को मिलने चाहिए। अब इंटरेस्ट ऑन कैपिटल ये पता पड़ गई अलाउ हो गया, मुझे फर्म के हिसाब से सोचना है बेटा, फर्म के हिसाब से अलाउ हो रहा है। फर्म क्या कर रही है, मैं देना चाह रही हूँ, अलाउ करना चाह रही हूँ कितने, दस हजार रुपए ए को और बीस हजार रुपए बी को। तो एंट्री क्या बननी चाहिए इलेवेंथ के हिसाब से ही, फर्म बिजनेस के लिए क्या है खर्चा, तो interest on capital account debit, और किसको मिलेगा ये, टू ए टू बी, वहां पर लिखते थे कैपिटल अकाउंट, क्योंकि इससे कैपिटल बढ़ जाएगी। क्यों? क्योंकि एक लाख रुपए तो यहां से थे और दस हजार रुपए उसने ब्याज के कमा लिए, तो एक लाख दस हजार की कैपिटल हो गई इनकी। अब इसकी कितनी हो गई, दो लाख, दो लाख में बीस हजार, दो लाख बीस हजार इसकी हो गई। हाँ जी, तो इंटरेस्ट कितना टोटल मिला, तीस हजार रुपए पार्टनर्स को मिलना है, दस हजार रुपए ए को और बीस हजार रुपए बी को। बेटा ध्यान रखना, कौन कहेगा इंटरेस्ट ऑन कैपिटल की, जिसने पैसा ज्यादा लगा रखा होगा, और ज्यादा किसने लगा रखा है, बी ने, तो वो ही कहेगा। आगे देखें, यहां तक कोई दिक्कत? तो क्वेश्चन जो है पार्टनरशिप डीड में यही कह रहा है कि अगर इंटरेस्ट ऑन कैपिटल के बारे में कोई डीड नहीं बनी हुई या साइलेंट है इस मुद्दे पर इंटरेस्ट ऑन कैपिटल पर, तो इंटरेस्ट ऑन कैपिटल अलाउ नहीं किया जाएगा, अलाउ नहीं किया जाएगा। ठीक है, तो ये समझ में आ गया ये अलाउ का क्या मतलब है, क्योंकि फर्म अलाउ मतलब दे रही है किसको, ए और बी को, तो फर्म के लिए क्या है एक्सपेंस, फर्म के लिए एक्सपेंस, और किसको मिलना है, ए और बी को, तो उनका जो है क्रेडिट कर दिया दस हजार और बीस हजार। सर उसमें तो प्रॉफिट ही नहीं है, अभी तो एक लाख रुपए और दस हजार इसको दे दिए, कहां से दे दिए बेटा? वो प्रॉफिट जब जनरेट होगा, ये क्या अभी शुरुआत में ही मिल जाएगा? ये तो पर एनम है ना, लास्ट में मिलेगा साल के अंत में, तो इतने बीच में ए और बी प्रॉफिट भी तो कमाएंगे, उसमें से मिलेगा। हाँ जी, आगे देखें, अब जो है हमें ट्वेल्थ के हिसाब से बस एक एंट्री और बढ़ानी है। क्या? इंटरेस्ट ऑन कैपिटल, ये एक चीज इलेवेंथ में कहां जाती, P and L, P and L account debit to interest on capital, कितनी, तीस हजार और तीस हजार। बस बेटे यहां पर हल्का सा फर्क है, यहां पर कहां जाएगा, पी एंड एल अकाउंट की जगह P and L appropriation account में जाएगा ये डेबिट में। अब समझ में आ गया P and L appropriation account के डेबिट में क्यों जाता है ये, जिन बच्चों का पहले से पढ़ा हुआ है अब समझ में आ गया कि P and L appropriation account debit to interest on capital. तो P and L appropriation account के डेबिट में मैं क्यों लिखता हूं टू इंटरेस्ट ऑन कैपिटल, इस एंट्री की वजह से। तो बेटा क्वेश्चन सीबीएसई बोर्ड में अब जनरल एंट्री भी मालूम कर रहे हैं, एग्जामिनर चेक उसी हिसाब से कर रहे हैं, तो अपना ध्यान रखें। हाँ जी, आगे देखें।
उसके बाद कह रहा है interest on, interest on drawing. Interest on drawing is not charged from partner. Charge from partner यानी पार्टनर के लिए तो क्या है एक्सपेंस, और फर्म के लिए क्या है फायदा। फर्म के लिए फायदा है, इस वजह से पी एंड एल एप्रोप्रिएशन के अकाउंट के ये कहां पहुंचता है, क्रेडिट में। इसे भी देखते हैं, interest on drawing. Interest on drawing ये क्या कहता है, ए और बी ने कुछ पैसे निकाले फर्म से, जहां पर फर्म है बेटा, बिजनेस ही इस वजह से किया जा रहा है कि अपने खर्चे पूरे करे जा सकें। तो यहां से ये फर्म है बेटा, इस फर्म से ए ने कुछ पैसे निकाले और बी ने कुछ पैसे निकाले। अभी हम पार्टनरशिप डीड की बात बाद में करेंगे, पहले इसे समझते हैं। इंटरेस्ट ऑन ड्राइंग जो है चार्ज होता है या अलाउ होता है। इंटरेस्ट ऑन ड्राइंग एक लाख, मान लो दस हजार रुपए ए ने निकाले पूरे साल में, बी ने निकाले बीस हजार रुपए, और इंटरेस्ट का रेट है फाइव परसेंट पर एनम का, फाइव परसेंट का, या चलो पर एनम लिख लो। हाँ जी, अब फर्म जिस हिसाब से इंटरेस्ट ऑन कैपिटल के बारे में बात कर रही थी कि भाई अगर आप मुझ में पैसे ना देते तो मुझे बाहर वालों से पैसा लेना पड़ता और मैं उस पर ब्याज देती, तो इसी हिसाब से फर्म कह रही है कि अगर मैं तुम्हें पैसे ना देती ये दस हजार और बीस हजार, ड्राइंग क्या होती है, पैसा है, ड्राइंग ही तो होता है निकालना। तो जब फर्म से ए ने और बी ने पैसे निकाल लिए दस हजार और बीस हजार, तो फर्म क्या कह रहा है, अब मुझे इंटरेस्ट चाहिए, इंटरेस्ट ऑन ड्राइंग, इसे ही बोलते हैं इंटरेस्ट ऑन ड्राइंग। हाँ जी, तो इस केस में मैं क्या करूंगा कि अलाउ, अलाउ है या चार्ज है, फर्म के लिए क्या है फायदा, क्योंकि ब्याज इनको क्या होगा मिलेगा, ब्याज क्या होगा फर्म को मिलेगा। तो एंट्री क्या बनेगी, किस किस से मिलना है, जिससे मिलना है उसे डेबिट करूंगा, अब जिससे मिलना है उसे डेबिट करूंगा, क्योंकि इन दोनों से मिलना है। ए डेबिट, एक तरह से ये भी मेरी अब एसेट्स हो गई ना कि ए से पैसे लेने, A debit B debit to, और कि, किस नाम से, इंटरेस्ट ऑन ड्राइंग। हाँ जी बेटा, ये इंटरेस्ट ऑन ड्राइंग मान लो ये आया ढाई सौ रुपये, ए से चार्ज करना है, और इससे कितना करना है, पाँच सौ रुपये। तो टोटल फर्म के पास इनकम कितनी हो गई, साढ़े सात सौ रुपये। क्योंकि फर्म की भी क्या कह रही है कि भाई अगर मैं तुम्हें पैसा ना देती तो मैं बाहर वालों को पैसा देती और उससे ब्याज आता कितना, ये इतना। तो इस हिसाब से फर्म के लिए क्या है फायदा। आगे देखें, अब अगली एंट्री इंटरेस्ट ऑन ड्राइंग को कहाँ ट्रांसफर करूँगा, कहाँ करते हैं इंटरेस्ट ऑन ड्राइंग को, interest on drawing account debit to P and L account eleventh के हिसाब से। लेकिन यहाँ पर क्या करना है मुझे, to P and L appropriation account, firm के लिए फायदा हो गया। तो ये कहाँ लिखूँगा, साढ़े सात सौ और साढ़े सात सौ रुपये। इस हिसाब से पी एंड एल एप्रोप्रिएशन के क्रेडिट में साढ़े सात सौ रुपये जाते हैं, पी एंड एल एप्रोप्रिएशन अकाउंट में क्रेडिट में जाते हैं कितने, जितने भी अमाउंट दे रखी हो। तो जनरल एंट्री बहुत ही जरूरी है बनानी, इसके अलावा कोई चारा नहीं है कि हम रट लें कि पी एंड एल एप्रोप्रिएशन के डेबिट में क्या किया जाता है, क्रेडिट में क्या किया जाता है, फिर दिक्कत आती है, पेपर में आ जाता है P and L appropriation account ना बनाने के लिए, और वो पूछता है जनरल एंट्री क्या होंगी, तो उसमें दिक्कत आ जाती है। तो इससे बढ़िया अपना बेसिक तैयार रखें और उसके हिसाब से ही क्वेश्चन को अटेम्प्ट करें। हाँ जी, तो interest on drawing not charge from partner, charge यानी या, या कह सकते थे interest on drawing is not allowed by firm. Interest on no, interest on drawing is not charge from partners. आगे देखें, interest on advance loan, interest on advance loan by a partner. अगर किसी पार्टनर ने लोन दे रखा है, अगर किसी पार्टनर ने लोन दे रखा है तो उस पर कितना मिलेगा, सिक्स परसेंट पर एनम के हिसाब से इंटरेस्ट मिलेगा। रेमुनरेशन टू पार्टनर, रेमुनरेशन अगर पार्टनरशिप डीड नहीं है तो रेमुनरेशन नहीं मिलेगा। एडमिशन ऑफ पार्टनर में क्या कह दिया, एडमिशन ऑफ पार्टनर में ये कह रहा है new partner can not admitted unless all the partner agree to it. जब तक सारे के सारे साझेदार या पार्टनर एग्री नहीं करते इस बात के लिए तो नया पार्टनर एडमिटेड नहीं होगा। तो कितने पॉइंट है इसमें, सिक्स पॉइंट है। हाँ जी, सिक्स पॉइंट जरा फटाफट से याद करो। Share of profit and loss account, share of profit and loss equally मिलेगा। इंटरेस्ट ऑन कैपिटल अगर पार्टनरशिप डीड नहीं है तो नहीं मिलेगा। इंटरेस्ट ऑन ड्राइंग नहीं मिलेगा। Interest on advance loan by a partner six percent per annum. Remuneration to partners नहीं मिलेगा। एडमिशन ऑफ ए पार्टनर अगर ऑल कंसेंट है, ऑल पार्टनर की कंसेंट है तो ये एडमिटेड हो जाएगा। आगे देखें, हाँ जी, अब आ जाओ आप P and L appropriation account पर। अब समझ में आ जाएगा आपको ये P and L appropriation account जो अभी तक हमने जनरल एंट्री से समझा रखा था, अब समझ में आ जाएगा P and L appropriation account. देखो वो क्या कह रहा है, P and L appropriation account for the year ended. ये, ये जो बनता है बेटा, ये बनता है प्रॉफिट एंड लॉस के बाद में, पार्टनरशिप फर्म में, पार्टनरशिप फर्म में पहले वो ही बनता है trading, trading and profit and loss account तो बनता ही बनता है बेटा। उसके बाद एक और अकाउंट बनता है यहाँ पर P and L appropriation account. P and L ये यहाँ का जो नेट प्रॉफिट होता है, नेट प्रॉफिट वो कहाँ आ जाता है, क्रेडिट साइड में, by net profit, by net profit. तो इस नाम से ही देखो यहाँ पर ये आ रहा है, ये रहा by profit and loss account, यानी ये प्रॉफिट एंड लॉस अकाउंट से उतर के आया है। हाँ जी, यहाँ से ये जो है net profit by profit and loss account, profit and loss account बनता है, ट्रेडिंग तो यहाँ तक का, उसके बाद बना profit and loss account, profit and law, profit and loss account से क्या आया, नेट प्रॉफिट। नेट प्रॉफिट ये यहाँ लिख दिया मैंने, बाई नेट प्रॉफिट के नाम से लिख दो या प्रॉफिट एंड लॉस के नाम से लिख दो, एक ही बात है। हाँ जी, अब आगे देखो। अच्छा एक बात बताओ, हमने क्या बताया था, इंटरेस्ट ऑन ड्राइंग अलाउ होता है या चार्ज होता है फर्म पर? इंटरेस्ट ऑन कैपिटल अलाउ नहीं होता, चार्ज होता है, यानी फर्म चार्ज करती है। इंटरेस्ट ऑन ड्राइंग जो है वो चार्ज करती है फर्म, किससे, पार्टनर से। तो पा-, फर्म के लिए क्या है, इनकम, तो इनकम है, तो इस वजह से वो यहाँ आ गई interest on drawing, interest on drawing यहाँ पर क्रेडिट साइड में। उसके बाद ये, ये अगर लॉस है, नेट प्रॉफिट की जगह अगर लॉस है, नेट लॉस है, तो वो डेबिट साइड में आ जाएगा। Net loss transfer from profit and loss account. Interest on capital firm के लिए क्या है, चार्ज है, खर्चा है, तो इस वजह से इंटरेस्ट ऑन कैपिटल डेबिट में आ जाएगा यहाँ पर। टू सैलरी, अगर रेमुनरेशन मिल रहा है पार्टनर को, to partners commission, reserve profit and loss appropriation में जाएगा, और ट्रांसफर कर देंगे कहाँ पर, बैलेंस शीट में, बैलेंस शीट में या कैपिटल में ट्रांसफर कर देंगे या ट्रांसफर टू बैलेंस शीट इस नाम से हम कर देंगे पार्टनर्स कैपिटल अकाउंट में। भाई हमें जो समायोजन करना होता है, एडजस्टमेंट जो करना होता है, वो सीधे बैलेंस शीट में भी कर सकते हैं, लेकिन तो यहाँ पर हम कुछ भी कर सकते हैं, profit transfer to balance sheet या कैपिटल अकाउंट। कैपिटल अकाउंट बनाओगे तो कैपिटल अकाउंट में ट्रांसफर हो जाएगा, ठीक है। ये देखो क्वेश्चन नंबर, इलस्ट्रेशन नंबर 6 है ये, उसमें ये पूरा दे रखा है, बिल्कुल ट्रायल बैलेंस दे रखा है, ट्रायल बैलेंस के टोटल मैच कर रहे हैं, तो इसका मतलब है मेरी बैलेंस शीट भी मैच कर जाएगी। उसके बाद यहाँ पर कह रहा है ट्रेडिंग अकाउंट, ट्रेडिंग अकाउंट बनाया, उसके बाद प्रॉफिट एंड लॉस अकाउंट बनाया। प्रॉफिट एंड लॉस अकाउंट का ये जो प्रॉफिट एंड नेट प्रॉफिट अड़तालीस सात सौ पचास, देखो P and L appropriation account में ट्रांसफर करा अड़तालीस सात सौ पचास, इंटरेस्ट ऑन कैपिटल दिया, फिर प्रॉफिट ट्रांसफर कहाँ कर दिया, कैपिटल अकाउंट में, फिर ये कैपिटल अकाउंट में ही देखो एडजस्टमेंट कर दिया कैपिटल अकाउंट से मैं नहीं करके सी-, सीधे बैलेंस शीट में ही एंट्रियां कर दी हैं इसकी। हाँ जी, कुछ क्वेश्चन देख लेते हैं। हाँ जी, question number 1, in the absence of partnership deed, deed जो होती है वो रिटर्न में भी हो सकती है और ओरली भी हो सकती है। अगर रिटर्न में है डीड तो तो कोई दिक्कत ही नहीं, उसी के हिसाब से डीड के हिसाब से ही चलेंगे। लेकिन ये कह रहा है in the absence of partnership deed, deed बनाई नहीं, लिखित में बनाई नहीं deed, how the following matters resolve. लड़ाइयाँ हो गई बेटे पार्टनर्स के बीच में, तो ये कैसे मैटर आप रिजॉल्व करेंगे। नंबर 1 कह रहा है सैलरी ऑफ पार्टनर्स, क्या सैलरी मिलेगी पार्टनर्स को? नहीं मिलेगी। अब किसके हिसाब से काम होगा? इंडियन पार्टनरशिप एक्ट 1932 के हिसाब से, एक्ट जो है उसके हिसाब से काम होगा। तो सबसे पहले हमें यही लिखना है कि जो है अब कि, किस हिसाब से काम होना है, as per the partnership act 1932 following matter are resolve between the partners as follows. कैसे कैसे? Number A, salary of partners नहीं मिलेगी। Interest on partners loan, loan दे रखा है तो 6% पर एनम, एक साल में 6% का ब्याज दे सकते हैं। इंटरेस्ट ऑन पार्टनर ड्राइंग नहीं होगी allow. Interest on loan to partners नहीं मिलेगा। हाँ जी, interest on partners capital allow नहीं होगा। डिवीजन ऑफ प्रॉफिट इक्वली होगा। Interest on loan by partners, partner ने लोन दे रखा है 6% पर एनम मिलेगा। हाँ जी, क्वेश्चन नंबर 19 पहले पढ़ लेते हैं क्वेश्चन को क्या कह रहा है।
Bhanu and Pratap are partner sharing profit equally. Bhanu और प्रताप जो है दो पार्टनर हैं और वो प्रॉफिट जो लॉस बांटते हैं वो इक्वली बांटते हैं। Their fixed capital as on first April 2019 are 8 lakh and 10 lakh respectively. देखो फिक्स्ड कैपिटल दो तरीके से कैपिटल मेंटेन होती है पार्टनरशिप फर्म में, एक तो फिक्स्ड और एक खाली कैपिटल अकाउंट। फिक्स्ड और फ्लैक्चुएटिंग, फ्लैक्चुएटिंग है, फ्लैक्चुएटिंग में कैपिटल अकाउंट ही नाम लिखा रहने देते हैं। तो फिक्स्ड में दो अकाउंट बनते हैं, पार्टनर्स फिक्स्ड कैपिटल अकाउंट और पार्टनर्स करंट अकाउंट, दो बनाते हैं। तो इसमें दो अकाउंट बनेंगे फिक्स्ड कैपिटल अकाउंट में, फिक्स्ड कैपिटल में दो बनेंगे। हमें कुछ नहीं करना, अकाउंट तो पूछेगा ही नहीं क्योंकि अभी तो पी एंड एल एप्रोप्रिएशन पे आए हैं हम। हाँ जी, उसके बाद कह रहा है their drawings during the year were fifty thousand and one lakh respectively. उन्होंने जो ड्राइंग करी वो पचास हजार और एक लाख करी। बताओ बेटा फटाफट से, फर्म के लिए, फर्म को फायदा या नुकसान? फर्म को फायदा। तो ये क्रेडिट साइड में लिखूँगा मैं, by P and L appropriation account में जो लिखूँगा मैं वो बाई इंटरेस्ट ऑन ड्राइंग के नाम से लिख दूँगा, पचास हजार और एक lakh. Interest on capital is charge charge and is to be allowed ten percent per annum. Interest on capital जो है वो अलाउड करनी है टेन परसेंट पर एनम, यानी आठ लाख पर अस्सी हजार और एक लाख रुपए। And interest on drawing is to be charge at the rate of fifteen percent per annum. पंद्रह परसेंट पर एनम के हिसाब से इंटरेस्ट ऑन ड्राइंग है पर पंद्रह परसेंट पर एनम। अब देखो वो कह रहा था इंटरेस्ट ऑन ड्राइंग नहीं कह रहा था, वो कह रहा था their drawing during the year were fifty thousand one lakh respectively. तो हमें कैलकुलेशन करनी पड़ेगी। मैं बाई इंटरेस्ट ऑन ड्राइंग के नाम से पचास हजार और एक लाख नहीं दिखाऊँगा क्योंकि वो कह रहा है यहाँ पर इंटरेस्ट ड्राइंग करी है उन्होंने कितनी, पचास हजार और एक lakh. Net profit for the year ended thirty first March two thousand twenty was one lakh twenty thousand. Prepare P and L appropriation account. P and L appropriation का मतलब क्या, लाभों का बंटवारा किस हिसाब से होना है, जरा वो बताना है हमें। हाँ जी, तो यहाँ लिखूँगा P and L appropriation account by net profit. Net profit कितना है मेरा, जो मैं पी एंड एल अकाउंट से उतारूँगा यहाँ पर, by net profit P and L account से लिखूँगा एक लाख बीस हजार रुपये। क्वेश्चन कह रहा है अपने आप ही एक लाख बीस हजार ये गिवन है बुक क्वेश्चन में। और फॉर द ईयर एंडेड यहाँ पे लिख दूँगा, फॉर द ईयर एंडेड Thirty first March two thousand twenty. हाँ जी, उसके बाद by interest on drawing, by interest on drawing कौन कौन है पार्टनर? भानु और प्रताप, भानु और प्रताप। क्वेश्चन नंबर कौन सा है? नाइनटीन। हाँ जी, भानु और प्रताप ने जो ड्राइंग करी है वो पचास हजार और एक लाख की है, तो पचास हजार और एक लाख की ड्राइंग करी। क्वेश्चन कह रहा है पंद्रह परसेंट पर एनम के हिसाब से इंटरेस्ट ऑन ड्राइंग देना है, पंद्रह परसेंट। क्या भानु और प्रताप ने ये ड्राइंग शुरुआत में ही निकाल ली? ऐसा कोई नहीं निकालता शुरुआत में ही, क्योंकि ये पर एनम है। तो हम क्या मानेंगे कि मिडिल में निकाली। क्वेश्चन में अगर कुछ नहीं कह रहा तो हम मिडिल में ही मानते हैं। हाँ जी, कितना आया ये? पचास हजार का पंद्रह परसेंट गुणा छः बटे बारह, ये आया सैंतीस सौ पचास रुपये। एक लाख का पंद्रह परसेंट गुणा छः बटे बारह, पिचहत्तर सौ रुपये प्लस सैंतीस सौ पचास प्लस पिचहत्तर सौ, ये आया ग्यारह हजार दो सौ पचास रुपये। हाँ जी, उसके बाद कह रहा है ड्राइंग हो गई और इंटरेस्ट ऑन कैपिटल चार्ज होना है दस परसेंट पर एनम से, तो यहाँ लिखूंगा टू इंटरेस्ट ऑन कैपिटल। कौन कौन है पार्टनर? भानु और प्रताप। भानु और प्रताप वो कह रहा है आठ लाख और दस लाख की कैपिटल है, ओपनिंग कैपिटल पे मिलती है ये अस्सी हजार और एक लाख, एक लाख अस्सी हजार। हाँ जी, बस यही चीजें कह रहा था। तो एक लाख बीस हजार प्लस ग्यारह दो सौ पचास, यहाँ का टोटल कितना आया? एक लाख अस्सी हजार, एक लाख अस्सी हजार By divisible loss. Loss कितना हो गया? एक लाख अस्सी हज़ार में से एक लाख इकतीस दो सौ पचास, तो ये आया अड़तालीस हज़ार सात सौ पचास। कौन कौन बांटेगा इसे? बी और पी, भानु और प्रताप किस रेशो में? इक्वली। चौबीस हज़ार तीन सौ पचहत्तर और चौबीस हज़ार तीन सौ पचहत्तर। ये क्वेश्चन इस हिसाब से होना था। अगर आपको ये वीडियो अच्छी लगी हो please like, comment and subscribe the channel. Thank you.